Good evening to everyone. आज का हमारा जो मास्टर क्लास है वो TRANSIT और DASHA के ऊपर है। TRANSIT का क्या होता है कि हम लोग थोड़ा सा कोरिलेट नहीं कर पाते और कई टाइप के मेरे कोर्स हैं, ये थोड़ा एक्सक्लूसिव कोर्स है अलग से DASHA और TRANSIT को समझने का। इसमें मैंने क्या करा है, the mixture of Vedic as well as the nadi. Lakhwinder ji समझने का प्रयास करिएगा आराम से, दोनों चीजें मैं एड ऑन करी हुई हैं इसके अंदर।
जी सर। जी सर। ठीक है सर।
सबसे पहले मैं ये बताऊंगा कि जिन राशियों में ग्रह गोचर करते हैं वो राशि जो होती है ना, आप किसी रिश्तेदार के गए तो उसके अनुसार चलेंगे आप। प्लेनेट अगर अपनी राशि में है तो अपने अनुसार चलेगा, ये डिफरेंस पहले पता होना चाहिए आपको। अगर वो किसी और की राशि में गया है तो उस राशि के कारक तत्व उसके पास आएंगे, बड़े ध्यान से समझना पहले।
जी सर। हाँ हाँ।
दूसरा कारक तत्व किसके आएंगे? भाव के। तीसरा कारक तत्व, तीसरा इन्फ्लुएंशियल भी आएगा, प्रभाव आएगा, कौन से ग्रह उसे देख रहे हैं।
ओके।
दृष्टि जो गोचर का ग्रह है किसी का, अगर उस पर राहु केतु या मैलेफिक प्लेनेट और भी जो है आपकी कुंडली में उनका प्रभाव आ रहा है तो वो चाह करके बढ़िया फल नहीं दे पाएगा। समझ आया? बड़ा सिंपल सा, इजीली मैंने कहा। अब जैसे कल मैंने डेमो की उसमें आ, क्या नाम है, रेमेडी की क्लास में एक टेक्निक आपको सिखाई थी, वो यहाँ पर भी लगेगी। वो तो पढ़ा मैं, रेमेडी का कोर्स था, रिदम बन गया तो मैंने पढ़ा दिया, अपना कुछ नहीं है। बड़े ध्यान से सुनिएगा। शनि जब जब जिस जिस राशि से गुजरता है, TRANSIT करता है, आपके पूर्व जन्मों के सत्कर्मों के आधार पर उसने फल देना है। सिंपल सी बात याद रख लीजिएगा, शनि का ये काम है। जिन जिन राशियों में जिन जिन भावों से गुजरेगा वो आपके कर्मों का फल देगा। विशेष फल देता है शनि भगवान अपनी साढ़े साती और अढ़ैया में जब वो गोचर करते हैं। बृहस्पति जिन जिन राशियों से गुजरता है वो आपका रिवार्ड्स हैं, वो आपके क्या हैं, रिवार्ड्स हैं, जिन भावों से गुजरता है। मैं अभी बताता हूं TRANSIT जुपिटर का, आप चेक कर लें।
जुपिटर जब भी किसी की कुंडली में, लगन कोई भी हो, सब अपने को लगन से कुछ नहीं लेना देना, लगन कोई भी हो, किसी भी प्रकार का लगन हो, उससे नहीं लेना देना हमको। लगन में, पंचम में, नवम में जुपिटर जब भी गुजरेगा, कोई आदमी बीमार है तो उसे अच्छा डॉक्टर मिल जाएगा, किसी को अच्छी गाइडेंस नहीं मिल रही उसे अच्छी गाइडेंस मिल जाएगी। Are you getting my point? ये चीज आपने बड़े ध्यान से समझनी है इस तरीके से आपको। तो किस तरह से फल उसके मिलेंगे वो आगे अभी चल के मैं बताता हूं। मैंने इसके अंदर बहुत सारा मिक्सअप किया हुआ है चीजों का, जो आप समझेंगे बड़े इजीली। शनि और बृहस्पति का सिंपल सा समझ आ गया। अब मैं राहु केतु भी बता देता हूं। जहां जहां राहु केतु घूमेंगे ट्रांजिट में, जिन जिन भावों में जाएंगे वहां आप गलती करेंगे। देखो याद रखना, तीन ही ग्रह कार्मिक होते हैं, सिंपल सी थ्योरी याद रख लीजिए। शनि, राहु, केतु, ये कार्मिक प्लैनेट्स होते हैं, आपके पूर्व जन्मों का संबंध होता है। भाई राहु केतु आपका जहां बैठा है ना, तो पूर्व जन्म में उस राशि के लॉर्ड से संबंधित कर्म आपने गड़बड़ किए, तभी तो उसने जगह दी अपने यहाँ, दूसरे ने क्यों नहीं जगह दी? लॉजिक से समझना। आपकी ही बुध की राशि में ही अगर बैठा है, बुध की दो राशि होती है, मिथुन और कन्या। अब देखो ना, यहाँ मेरा रिदम बन गया तो मैं शुरू हो गया, तो वो उस राशि में क्यों ही आया? क्योंकि आपने उस राशि से संबंधित पूर्व जन्म में भी गड़बड़ करी है, यहाँ पे भी करोगे। सिंपल सी बात है। The person who is having in the Gemini sign, say Rahu is sitting over there, he'll have some mistake of communication in this work, no problem. उसको रिस्टोर करने के लिए बर्थ हुआ है। मीनिंग समझ में आ गया? कई मीनिंग होते हैं राहु केतु के। अभी रात में मेरी क्लास है राहु केतु की दस बजे, जिनको आना है वो आ जाए, मैं उनको वहां पे सिखाऊंगा। अभी यहाँ पर ये बात समझ में आ गया। आगे चलते हैं, मैं अब चार्ट से कुछ समझाना चाहूंगा, बड़े ध्यान से आप सीखिएगा। <clears throat> अब आप देखिए, पहले मैं ट्रांजिट बता देता हूं, फिर मैं दशा का भी समझाऊंगा आपको, दशा क्या होता है। चलो एक दशा का एग्जांपल भी पहले मैं दे देता हूं। अब आप ध्यान से देखना, सपोज किसी का सात आठ नौ दस ग्यारह एक दो तीन चार पांच छह, क्लियर है? किसी का शुक्र यहां बैठा है, और शुक्र दो राशियों का स्वामी है, इस राशि का और इस राशि का। क्लियर है?
अब ये ध्यान से देखना जरा, शुक्र की एमडी हो, शुक्र की एडी हो, शुक्र की पीडी हो, यानी महादशा, अंतरदशा, प्रत्यंतरदशा। शुक्र एक राशि से छठा है, कीप इट इन माइंड। समझ में आया? वृष राशि से छठा है वो, और ये पंचम भाव में राशि है। कई सारे मीनिंग है, मैं थोड़े से क्या सारा ही बता दूँगा, कोई ऐसी दिक्कत नहीं। फिफ्थ हाउस से तो फिफ्थ हाउस आपकी क्रिएटिविटी है, फिफ्थ हाउस आपका किड्स है, फिफ्थ हाउस आपका लव अफेयर है, तो वहाँ तो प्रॉब्लम दे गया। पर टेंथ हाउस में बैठा है, अपनी राशि, अपनी मूल त्रिकोण राशि कैरियर में अपलिफ्ट कर देगा। Are you getting my point और नॉट? सिंपल सी चीज आप समझ रही है। अब ये तो हो गया एज पर द चार्ट। होता क्या है कि हम कालपुरुष कुंडली को इग्नोर करते हैं। As now we have to add on as per the Kalpurusha kundali, this sign comes in the second house, right? तो सेकंड हाउस इज योर फैमिली। तो लोचा कहाँ आया दूसरा जो विजिबल नहीं था, यहाँ पे विजिबल हो गया। When we add on the Kalpurusha kundali in the chart itself, तो पंचम भाव से संतान से प्रॉब्लम आ सकती है। Are you getting my problem? Oh sorry, getting my point कि पंचम भाव संतान भी है, पंचम भाव लव अफेयर भी है। अगर फीमेल का है तो उसको प्रेगनेंसी में दिक्कत आ सकती है। Are you getting my point? Suppose किसी फीमेल का चार्ट है and she is having a dasha of Venus, और मेल का चार्ट है, ही इज हैविंग दशा ऑफ वीनस। अब वो भाई साहब 501 पंडित के पास जाएगा जी मेरी शादी नहीं हो रही। भैया दशा तो तेरी कैरियर की चल रही है, दशा तेरी कैरियर की चल रही है, मैरिज की थोड़ी चल रही है। इसमें जब किसी मैरिज वाले ग्रह की अंतरदशा आएगी तब जाके मैरिज होगी। इंटरप्रिटेशन मत कर देना वीनस की दशा आई है तो शादी हो जाएगी। कहाँ से हो जाएगी भैया? वो तो कैरियर के घर में बैठा है, मैरिज वाले हाउस से लिंक नहीं है। लिंक अगर आ गया नक्षत्र से, दैट इज वेरी गुड। अगर किसी लड़की के हो, जब कभी मेरे मैरिज का कोर्स आएगा ज्वाइन करना, मैं तब बताऊँगा, तो भैया शादी मत कर लेना उससे, वो बैंड बजेगा जिसकी या कल्पना नहीं सपने में करी होगी। Don't marry to a girl who is having dasha of the tenth lord और टेंथ लॉर्ड दशा और the planet sitting in the tenth bhava. मेरी एक क्लास में थी, मैं नाम का, कल्पना अरोड़ा थी क्या सब मैं नाम भूल गया, उनके था, तो मैंने उनसे पूछ लिया था प्यार से, and she admitted in the class. I said I never recommend to marry such a girl, क्योंकि इतना मेजर प्रॉब्लम आएगा जिसकी कोई दिक्कत का सामना नहीं कर सकते। Now coming up to the next point, अब क्या होता है कि दशा के फल हमारे को TRANSIT से मिलते हैं। दशा क्या है? हमारा बैंक है। TRANSIT क्या है? हमने उस बैंक से चेक काटा है। जब तक उनका भरत मिलाप नहीं होगा ना, इवेंट कंडक्ट नहीं होते। सबके गोचर आ रखे हैं, बृहस्पति शुक्र के, बृहस्पति शनि के। हम तो बुढ़े हो गए, हमारी थोड़ी शादियां होनी है, अब हमारे थोड़ी बच्चे होने हैं। लॉजिक से चलना चाहिए ना। आगे चलते हैं और आपको अच्छे से एक बताते हैं। अब मान लीजिए आपका सन कहीं पे भी बैठा है, कोई ये ना सोचे जी मेरा यहां बैठा है। आप टेक्निक को समझने का प्रयास करो। What I am saying to you, जहां मर्जी बैठा हो सन, मुझे नहीं लेना देना, एनीवेयर इन योर चार्ट। अब इसको TRANSIT का वीनस आया, मान लीजिए किसी का सन इलेवेंथ में था तो वीनस आया, कहीं पे भी था, हमने ये नहीं कहा। I repeat my word again for you, sun sitting anywhere in the chart. दो मीनिंग है इसके, क्या कई मीनिंग है। अब देखो मैं नाड़ी से भी समझा दूंगा और वैदिक से भी समझा दूंगा। सन फादर है, वीनस डॉटर है एंड डॉटर इन लॉ है। तो वीनस यानी डॉटर पापा से मिलने आई, डॉटर इन लॉ मान लीजिए बाहर रहती थी, आउट ऑफ इंडिया रहती थी, तो डॉटर इन लॉ अपने फादर इन लॉ से मिलने भी आई। एम आई राइट? हो गया ये। दूसरा point, Venus is a wife, वो सूर्य से मिली, सूर्य मैनेजमेंट है, क्लियर है? तो घर का मैनेजमेंट एक महीने के लिए अगर वक्री मार्गी होने से उसके दिन बढ़ते हैं वो अलग है, otherwise we are taking up thirty days of a Venus, right? तो उसका मैनेजमेंट स्किल बहुत अच्छा होगा। बात क्लियर है? अब आप अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक अच्छी बात बोली थी कि वहां राशि किसकी है। सपोज सूर्य की राशि है तो वीनस का मैनेजमेंट स्किल उतना अच्छा नहीं होगा। समझ में आ रहा है? अगर यही वीनस की राशि है, अब उसका मैनेजमेंट स्किल अच्छा होगा। समझ में आया? तो ये चीज है, हमको बारीकियों से चीजों को समझना है। अब एक महीने तक रहेगा सूर्य के साथ, अब ये कंबस्ट भी होगा, क्लियर है गया? कंबस्ट भी होगा। अब मान लो आपकी वीनस की एमडी, ईडी या पीडी चल रही थी, मैं कई सारी चीजें कोरिलेट करके दिखा सकता हूं आपको। दशा चल रही थी किसकी? वीनस की।
यहाँ अच्छे फल दे रहा था, वीनस सूर्य से मिला है, वीनस राजा के पास है, कीप इट इन माइंड। लेकिन ड्यूरिंग द कंबस्ट सारे रिजल्ट छू मंतर हो गए, क्योंकि वो तो अस्त हो गया। मेरी बात समझ में आया? तो जितने पीरियड तक वीनस कंबस्ट रहेगा उतने पीरियड तक दस दिन, चार दिन, दो दिन आपको अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे। ये बात आप अच्छे से समझ लीजिएगा। मैंने कई तरह की इंटरप्रिटेशन सिखाई है आपको कि बिटिया पापा से मिलने आई, मैनेजमेंट स्किल है, ठीक है, तो ये चीज है, हमें बारीकियों से आगे चलना है। एक और है, इसको उल्टा कर देता हूं, उल्टा पढ़ा देता हूं। वीनस आया, पापा को कहीं से पेमेंट आई, वीनस पैसा है, मैंने नाड़ी फिर से डाल दिया, पापा को पैसा मिला, पापा को पैसे का लाभ हुआ। ऐसे आप पढ़ लीजिए, कितना लाभ हुआ, कम हुआ, ज्यादा हुआ, डेट इज समथिंग एल्स। कई मीनिंग आएँगे, I have to explain in the class also very deeply and very correctly. चलिए आगे चलते हैं, अगला पॉइंट बताते हैं। <clears throat> अब यही वीनस था, <clears throat> सॉरी, अब यहाँ पर मरकरी बैठा है, यहाँ वीनस आया, कौन सा ट्रांजिट का, एक ये ले लिया मैंने एग्जांपल। अब मैं इसको उल्टा कर रहा हूं, जस्ट अ मिनट, गलत लिख दिया मैंने, इट्स माइंड मिस्टेक। यहां पर वीनस बैठा है, ट्रांजिट का मरकरी आया, राइट जी, ये डिफरेंस कर दिया। अब मैं नाड़ी भी पढ़ा देता हूं, वैदिक भी पढ़ा देता हूं, मैंने मिक्स करा हुआ है इसको, बड़े आराम से समझ आ जाता है। वो तो बताता हूं तो आपको लगता है। मरकरी वैदिक से एजुकेशन है, नाड़ी से भी एजुकेशन है। वीनस गर्ल है, फीमेल है, एजुकेशन बहुत अच्छी करी। क्लियर आया? सिंपल, एजुकेशन बहुत अच्छे तरीके से करी, बुक्स वगैरह भी परचेज करी, ठीक है। अब आइए दूसरा meaning, Venus a girl, Mercury is a boyfriend, she is going to see his boyfriend. वो अपने बॉयफ्रेंड से मिलने गई है। यहाँ क्या है, यहाँ वीनस पहले से बैठा हुआ है, ट्रांजिट का मरकरी आया, बॉयफ्रेंड लड़की से मिलने आया, डिफरेंस हो गया।
यहाँ बॉयफ्रेंड आया मिलने लड़की से। बात क्लियर हो गया, सिंपल सा, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। मरकरी क्या होता है, <clears throat> अभी हमने वीनस और मरकरी का, तो हो सकता है आदमी ने कोई प्रॉपर्टी खरीदी हो, प्रॉपर्टी मींस फ्लैट खरीदा हो, हो सकता है एग्रीकल्चर लैंड ली हो। सेम इधर भी होगा, फ्लैट और एग्रीकल्चर लैंड, सिंपल सी बात है, कहीं कोई टेंशन ना ले समझने के अंदर। कई सारे मीनिंग है, वो मैं आपको सारे अच्छे से बताऊंगा। आगे चलते हैं, अब एक और चीज बताते हैं आपको। मान लीजिए यहां वीनस बैठा है, ट्रांजिट का जुपिटर आया, सिंपल सी बात है, ठीक है। लाइफ में प्रॉस्पेरिटी है, ये नाड़ी से पैसा है, ये वैदिक से पैसा है। तो उस दौरान आपको अगर व्यापार कर रहे हैं, अच्छी अर्निंग हुई, अच्छी इनकम हुई। राशि देखनी हमने, मैं बता रहा हूं, अगर राशि फेवरेबल है तो पैसा अच्छा आएगा, राशि अगेंस्ट है, भाव अगेंस्ट है, फिलहाल मैं एक भाव में रख के आपको बता रहा हूं, मेरी बात समझ रहे हैं, भाव अगेंस्ट है। तीसरा पॉइंट मैंने क्या बताया था, कोई malefic effect, suppose someone is having Ketu over here, so Ketu is expecting this, expecting this combination, तो उतना बढ़िया फ्रूट वाला रिजल्ट नहीं मिलेगा ना। केतु का काम है रोकना। मेरी बात समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? तो कौन सा मैलेफिक प्लेनेट उसको देख रहा है, उसका भी प्रभाव आएगा, ऐसा नहीं है नहीं आएगा। पहले मैंने बताया राशि, राशि अगर फेवरेबल फ्रेंड मित्र राशि में ग्रह जा रहा है तो कंफर्ट जोन में है, अपनी में जा रहा है तो जयकारा है। और सबसे बढ़िया जयकारा तब है जब प्लेनेट एग्जॉल्टेड होता है। क्लियर है? अभी देखो मैं एक करंट का एग्जांपल भी मैं दे सकता हूं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। देखो मान लो किसी का राहु यहां पर बैठा हुआ है उसके नेटल के चार्ट में, अब जुपिटर यहां आया ट्रांजिट का, देखिए जुपिटर तो मित्र राशि में आया है और राहु महाराज यहां पहले से ही है, तो जुपिटर मित्र राशि में आकर के भी कंफर्ट नहीं हुआ। भाई मान लो आपके चार पांच फ्रेंड की मंडली थी, ठीक है, एक दोस्त से आपका झगड़ा हो गया, तो किसी एक फ्रेंड के यहाँ बर्थडे पार्टी थी, झगड़ा आपका किसी दोस्त से था ना, पर आपके दूसरे फ्रेंड का उससे तो नहीं था ना, सारे पहुंचे, तो यहाँ जुपिटर उतने बढ़िया रिजल्ट नहीं दे पाएगा। बात समझ में आ गया है आपको कितना इजी है? आया तो वो मित्र राशि में, लगन में आया है, सब कुछ हो रहा है बढ़िया, त्रिकोण के सभी उसको शुभ फल देने दे, लेकिन उतने बढ़िया शुभ फल जुपिटर नहीं दे पाएगा। देने के लिए उसे काफी चीजें चाहिए। फिर से मैं यहाँ सबके लिए कल्याण के लिए लिख देता हूं, सबसे पहले आपको राशि पर फोकस करना है, दूसरा भाव पर फोकस करना है, तीसरा दृष्टि पर फोकस करना है, वही रिजल्ट बनेगा। और चौथा पॉइंट ये आ जाता है कि कंजक्शन किससे हो रहा है, कंजक्शन किससे हो रहा है, अच्छे ग्रहों से कंजक्शन हो रहा है, बुरे ग्रहों से कंजक्शन हो रहा है, वो आपको देखना, बस रॉकेट साइंस नहीं है। आप समझने का प्रयास करेंगे तो बहुत इजीली आप सीख जाएंगे। ऐसे बहुत सारे सूत्रास हैं जिनको मैंने समझाना है आपको। आगे चलते हैं और अच्छे से बता देता हूं आपको। वैसे भी अभी मैंने आपको बताया कि वीनस यहाँ पर था तो जुपिटर यहाँ है, तो भैया शादी करा देगा, ये तो शादी का योग भी आ गया। परंतु शादी तभी होगी जब आपकी शादी की दशा है। अगर दशा नहीं है शादी नहीं होगी, गोचर तो निकल जाएगा। अब इसको कैसे समझते हैं गोचर को निकल जाएगा? भाई मैंने बोला है कि नेटल में बैठे प्लेनेट आपका बैंक है और ट्रांजिट के प्लेनेट आपका चेक है। जब आपके बैंक में पैसे नहीं है, चेक तो बाउंस हो जाएगा। सिंपल ऐसे समझे, यानी आपकी दशा ही नहीं है तो प्लेनेट कहां से आपको रिजल्ट दे जाएंगे। अभी मेरी ड्राफ्टिंग चल रही है, मैं बहुत एडवांस लेवल के दो कोर्स बना रहा हूं, एक उसमें ऑलमोस्ट कंप्लीट होने जा रहा है, दस दिन बाद उसको मैं लॉन्च करूंगा। एडवांस टेक्निक बड़े इजी वे में सिखानी है मुझे, वैदिक की एडवांस लेवल की टेक्निक्स जो लोग सदैव देखते नहीं है, ओवरलुक करते हैं। चल रहा है, मैं रिसर्च करता रहता हूँ, पर रिसर्च इस ढंग से करता हूँ वैदिक नाड़ी दोनों आ जाए आराम से और इजी हो समझने में। आगे चलते हैं। अब बड़े ध्यान से देखिए, यहां पर किसी का वीनस बैठा, मैं कहीं भी बिठा रहा हूं, जरूरी नहीं है यहां पर जुपिटर यहां आया, क्लियर आ गया जी। ये ट्रांजिट का था, क्लियर है। अब ये तो बढ़िया रिजल्ट दे रहे थे भाई साहब, क्लियर। अभी राशि परिवर्तन हुआ है राहु केतु का, मीन राशि में। मान लो राहु यहां आ गए या महाराज केतु यहां आ गए, तो इसने तो बेड़ा गर्क कर दिया, इसकी तो दृष्टि आ रही है।
अब जिनको मैंने नाड़ी बढ़ाया है, अगर मैं राहु यहाँ रख दूँगा तो राहु ने रास्ता रोक दिया इसका, किसका? वीनस का। अगर मान लीजिए यहाँ बहुत अच्छा उसको लाभ हो रहा था, सारी बातें थी, सब कुछ अच्छा था, ट्रांजिट का राहु यहाँ आके बैठ गया, हो गया नाश। जो बेनिफिट जुपिटर दे रहा था वो रुक गए, क्योंकि पापी ग्रह आके साथ बैठ गए। समझ गए? अभी मैंने वीनस के बिठाए हैं, आप यहाँ बिठा लो, अपने क्या दिक्कत आ रही है? अपने को फांसी लग रही है क्या? यहाँ इसके साथ कर लो, अपनी क्या दिक्कत आ रही है? घुमाना है ना, कहीं घुमा दो। रुक गए। आदमी आके कंसल्टेंसी लेता है ना, पूछता है कि साहब अभी तो मेरे को फायदा हो रहा था, चार दिन हुए पता नहीं क्या लोचा हो गया, गड़बड़ हो रही है, फायदा नहीं हो रहा। तो हमको इसको समझना है बड़े आराम से। अब आप एक और चीज ध्यान रखिएगा, छठा घर, आठवां घर और बारहवां घर, इनके लॉर्ड जब भी केंद्र में आएँगे, केंद्र स्थान होता है सुख का। वैसे किसी भी भाव में छह आठ बारह के स्वामी जाएँ, लॉर्ड यानी स्वामी यानी लॉर्ड सिक्स एट ट्वेल्व, उस भाव के कारक तत्व को कम कर देंगे। समझ में आया? मान लो छठे घर का लॉर्ड गोचर में घूमता हुआ टेंथ हाउस में आ गया, ये आपका टेंथ हाउस है, टेंथ हाउस आपका कैरियर है। अब लोग ना कंफ्यूज होते हैं, सर मेरा तो आ गया, अब ये क्या करेगा? अरे यार सिंपल सी बात है, छठा घर किसका है? रोग, ऋण, रिपु, शत्रु। छठा घर संघर्ष का है, तो आपको कैरियर में संघर्ष करना है, सिंपल सी बात है। क्लियर? ऐसे समझना है। तो इस ढंग से अपन समझ करके आगे चलेंगे तभी आएगा और नहीं तो नहीं आएगा। अब एक और एक जबरदस्त चार्ट में लगा के समझाने का प्रयास करता हूं। जुपिटर है, मंगल है और शनि है। क्लियर है? और यहां पर आठ नंबर आएगा, ट्रांजिट के शनि महाराज आए, यहां ट्रांजिट के मंगल आए। क्लियर है? आदमी की जो दशा है, सैटर्न अंतरदशा मंगल की है, ठीक है, मार्स। मैंने एमडी और एडी लिखा। देखो कुंडली पर देखने की जरूरत नहीं है, यहीं से पता लग गया। जब भी दो क्रूर ग्रहों की, विशेषकर जब वो परम शत्रु हो, उनकी दशा अंतरदशा हो, पीड़ा निश्चित है। बात क्लियर है? पीड़ा निश्चित है।
अब देखिए उसे पीड़ा कहाँ से आएगी। मंगल की एक राशि कहाँ की है? रोग की। क्लियर है? नाड़ी में मैंने पढ़ाया है कालपुरुष कुंडली से भी मंगल बॉडी को रिप्रेजेंट करता है। दोनों बातें हैं। कालपुरुष की कुंडली भी मेष राशि की होती है। मेष राशि आपकी बॉडी, आपने धरती पर प्रकट हुए हैं आप। बात क्लियर आई? दूसरी बात, ये दोनों अष्टम से अष्टम में बैठे हैं, यानी नेटल चार्ट में स्थिति शुभ नहीं है ग्रहों की। भावत भावम सिद्धांत लगा, अष्टम से अष्टम। एक तो उनकी स्थिति शुभ नहीं है, क्लियर। दूसरा, शत्रु ग्रह लगन में विराजमान है। दूसरा, छठे घर का स्वामी लगन में गोचर कर रहा है। बात समझ में आया? तीसरा पॉइंट, शनि आठवें घर का स्वामी रोग के घर में आया हुआ है। क्लियर? अब इधर आ जाइए, ट्रांजिट का शनि ने इस कॉम्बिनेशन को देख लिया, नेटल के लिंक हो गया, ट्रांजिट का लिंक सिखा दिया, हो गया अच्छे से। अब आ जाइए जिन्होंने नाड़ी मेरे से पड़ी होगी, मंगल 50% से इसे देख रहा है, हो गया लोचा, इसका हॉस्पिटल का योग बन गया फर्स्ट क्लास। सिंपल सी बात है, एक्सीडेंट भी हो सकता है। Are you getting my point? Link बन गया। जब तक लिंक ना बने इवेंट नहीं होगा, इवेंट लिंक बनने पर ही होगा। जिन ग्रहों की दशा वो लॉर्ड कहाँ के हैं? ये महाराज अष्टम भाव के लॉर्ड है, ये महाराज छठे घर के लॉर्ड है। देख लीजिए दशाएँ कैसी जानी है। और गलती से मारक स्थान पर बैठे हैं, अष्टम से अष्टम मारक भी होता है। आयु अरिष्ट तक वाली बात आ गई, हमको इन चीजों पर ज्यादा फोकस करना है। क्लियर है? अब आ जाइए, एक सुंदर सी बात बताता हूं। मान लो किसी का मीन लगन है, यहाँ पर केतु बैठे हुए थे, उसके केतु अपने मित्र राशि में बैठे थे, यहाँ राहु अपने मित्र राशि में बैठे थे, और ये राहु केतु जो है आपके 180 डिग्री पर होते हैं। अब ट्रांजिट के राहु यहाँ आए, कौन से आए? ट्रांजिट के राहु। अब यहाँ पर केतु आए, कौन से आए? ट्रांजिट के आए। अब ये एंगल जो बना ये पलटी खा गए, पलटी खा गए के मतलब हुआ 360 डिग्री।
बात समझ में आया? पलट गए ग्रह। So there must be a major transformation in the life. Event होके रहेगा, दशा देखने की जरूरत नहीं है। राहु केतु ऐसे ग्रह हैं जो सदैव फल देने को तैयार रहते हैं, और गलती से अभी ये 360 डिग्री हुए, मेजर बैंड ये कब बजाएँगे, गलती से भी आपकी महादशा हो तो बात अलग है, तो आपका क्या है, अंतरदशा प्रत्यंतर दशा है, वो छोटा पीरियड है, तब तक पेन आप बियर करनी पड़ेगी आपको। सिंपल सी बात समझ लीजिए, क्योंकि वो लिंक कर गए ना। देखिए जहाँ राहु बैठा है वहाँ पर केतु आया, जहाँ केतु बैठा है वहाँ ट्रांजिट का राहु आया, क्योंकि वो क्या हुआ, पलट गए, लिंक हो गया, ऊपर से दशा है, दशा से भी लिंक हो गया, तो पेन बियर नहीं की जा सकती। You have to suffer it, simple. चलिए आगे चलते हैं। अब जो साढ़े साती होती है, हमारे चंद्रदेव होते हैं, सैटर्न यहाँ आया, सैटर्न यहाँ होता है तो यहाँ से स्टार्ट होती है साढ़े साती, ये होते हैं ढाई साल, ये भी हो गए ढाई साल, ये भी हो गए ढाई साल। ये कहते हैं चढ़ती साढ़े साती, ये मध्य भाग, ये उतरती साढ़े साती। तो जब भी शनि चंद्रमा से भरत मिलाप करेंगे, सिंपल सी बात समझ लीजिए, <clears throat> दो इवेंट में से एक इवेंट जरूर होता है, ऐसा नहीं होता नहीं होता। चेंज इन द प्रोफेशन, कोई गवर्नमेंट जॉब में है तो उसका ट्रांसफर हो जाएगा, दूसरा डिपार्टमेंट मिल जाएगा। घर होगा तो घर शिफ्ट हो जाता है कुछ लोगों का। आप कोई कहे जी मेरा तो घर नहीं शिफ्ट हुआ, मैं तो चालीस साल से वहीं रह रहा हूँ। देयर मस्ट बी रिनोवेशन. या आदमी पहले ईस्ट के रूम में रहता था, वेस्ट में चला गया, या पहले ग्राउंड फ्लोर पर रहता था तो फर्स्ट फ्लोर पर शिफ्ट हुआ। मान लो कहीं नहीं गया तो भैया उसका बेड चेंज होगा, होगा जरूर चेंज लाइफ में, ऐसा नहीं होता। सबसे बड़ी बात, शनि लोहा है, चंद्रमा कांच है, कांच के ऊपर लोहा रख दिया, मरा तो चंद्रमा ही है। एक फियर आएगा, हेल्थ इशू आने हैं। <clears throat> अगर आपकी माता जी हैं, चंद्रमा माता का कारक है, तो माता को पीड़ा होगी। <clears throat> समझ में आया? माता को पीड़ा होगी।
चंद्रमा बड़ी बहन भी है, तो आपकी अगर कोई कहे जी मेरी माता जी गुजर गई हैं तो बड़ी सिस्टर होंगी, उनको कष्ट आएगा। <coughs> आगे चलते हैं। अब देखिए एक और चीज बताते हैं। सन है, इसके ऊपर TRANSIT का मरकरी आया, ये TRANSIT का था। अब हम पहले फादर से पढ़ लें। सन फादर है, फादर से मरकरी फ्रेंड्स है, फादर से उनके दोस्त मिलने आए। मैं ऐसी चीजें जो आपने नहीं जानी, नहीं सेंटेंस सुने, वो पढ़ाने हैं मैंने। नॉर्मल भी पढ़ा रहा हूं, परंतु मैं मेन तो वही पढ़ाने हैं ना जो सुने नहीं है। मरकरी फ्रेंड्स है तो मित्रगण मिलने आए फादर से। क्लियर? नाड़ी के अंदर अब ये तो हो गया वैदिक, अब नाड़ी के अंदर सन बेटा है तो बेटे से उसके दोस्त मिलने आए। सिंपल सी बात है, क्लियर है? अब बेटे की एजुकेशन में निखार आया। बेटा अगर पढ़ रहा है तो मरकरी एजुकेशन का कारक है बाबा। अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको, तो एजुकेशन के अंदर बहुत सुंदर सुधार आया। क्लियर है? अब मैं एक लास्ट बहुत शानदार टेक्निक आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, बड़े सीरियसली आप अभी अपनी लाइफ को चेक कर लेना। जो मैं क्लास में पढ़ाता हूं, मैं एक छोटी सी टेक्निक आपके पास शेयर करने जा रहा हूं, आप अपनी एज के अकॉर्डिंग देख लेना। अपने को हाउसेस से लेना देना नहीं है भैया, तू चल ले पहले। वो टूल्स मेरे यहाँ बहुत सारे खुल जाते हैं। सन है आ, हमारा और राहु है। क्लियर है? अपना कोई भी ग्रह में एक एग्जांपल दे रहा हूं, आपके पास टेक्निक हैंड ओवर हो गई है। इसकी DASHA छह साल है, इसकी अट्ठारह साल, और ये एक नेगेटिव कॉम्बिनेशन है। जब तक ये राजयोग ना हो तब तक राजयोग का फल नहीं आएगा। उसकी अलग टेक्निक होती है राजयोग को समझने के लिए। अभी हम नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से चल रहे हैं। तो जब बच्चा छह साल का था तब उसे पीड़ा आएगी, पहली पीड़ा सिक्स इयर्स की एज में।
अब दूसरी उसको जो पीड़ा आएगी जब वो 18 इयर्स का होगा। तीसरी पीड़ा कब आएगी? अब इसका टोटल कर दो, अब उसको 24 साल की उम्र में पीड़ा आएगी। और कौन पीड़ा देगा? ये दोनों ग्रह ज्वाइंटली देंगे, ये बात याद रखना, अकेला राहु नहीं देगा, दोनों ज्वाइंटली देंगे पीड़ा। बात समझ में आ रहा है? <clears throat> सूर्य और राहु इकट्ठे बैठे हैं आपकी कुंडली में कहीं पे भी, शत्रु ग्रह बैठा हुआ है राजा के साथ, conjunct anywhere in your chart. तो जब बालक छह साल का था तब उसको पहली नेगेटिव इवेंट हुआ उसके साथ। जब वो अट्ठारह साल का होगा तब उसका दूसरा नेगेटिव इवेंट होगा। जब वो चौबीस साल का होगा तब होगा। अब चौथा इवेंट क्या होगा? चौथा इवेंट होगा चौबीस साल में अब आपने छह जोड़ने हैं। अब जब वो थर्टी इयर्स का होगा तब नेगेटिव पीरियड आएगा। अब फिर कब आएगा उसका नेगेटिव पीरियड? थर्टी इयर्स में अट्ठारह जोड़ दो, फोर्टी एट की एज में उसको अब पीड़ा आएगी। चेक कर लेना अपना सूत्र मैंने दे दिए, बहुत अच्छे मैं पढ़ाऊँगा सूत्रास वगैरह क्लास में। फिर उसमें छह जोड़ दो, फिफ्टी फोर की एज में उसको पीड़ा आएगी। As a together sun and Rahu both will give the पीड़ा। सिंपल सी बात, क्लियर है? <clears throat> चलिए अब मैं आपको एक बात बताना चाह रहा हूं, ये टेक्निक है बड़ी शानदार, आप लगा के देखिएगा अपने चार्ट में। ये कोर्स स्टार्ट होगा मंडे को और टाइम इसका जो रहेगा वो आठ से नौ रहेगा। क्लियर है? अरे यार मैंने पढ़ाना कुछ और था, ये तो आठ से नौ का बैच का था, मैंने मेरे ख्याल इस समय वो पढ़ाना था, नवांशा पढ़ाना था, मेरे ख्याल नवांशा का डेमो था ये। कह रहे नहीं आओ, मैं पढ़ा गया, कोई बात नहीं। एट टू नाइन नवांशा, इसके बाद मैं पढ़ा देता हूँ, क्या दिक्कत है। इसके बाद आठ बजे मेरे को नवांशा पढ़ाना है। एट टू नाइन पी एम है, फाइव डेज का कोर्स है, डेली होगा। मरकरी रेट्रोग्रेड होना चाहिए, डिग्री में हिला होगा, तभी मैंने ये गलती की है, कारण मेरा खुद का मरकरी रेट्रो है। <clears throat> फाइव डेज का कोर्स है और ई सर्टिफिकेट आपको मिलेगा, ई सर्टिफिकेट मिलेगा आपको और लाइफ टाइम के लिए आपका रिकॉर्डिंग रहेगा, लाइफ टाइम के लिए रिकॉर्डिंग। एक क्वेश्चन पूछूँगा मैं, वो मंगल वाला जो लोग बाद में आए हैं तो वो चीज है, लाइफ टाइम रिकॉर्डिंग मिलेगा आपको। फी इसका टू ट्रिपल सेवन है, पढ़ाना था नमांशा पढ़ा दिया। एनी how eight to nine में पढ़ा दूंगा, क्या दिक्कत है। ये क्लियर हो गया आपको? सिंपल सा है, आपको फाइव डेज चलेगा। Best of the best technique पढ़ाऊंगा, जिसमें से बेस्ट टेक्निक मैंने अभी शेयर करी थी। कहीं दिमाग नहीं लगाना, बिना दिमाग के भी एस्ट्रोलॉजी होती है, ठीक है। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, कल से स्टार्ट होगा ये, यानी मंडे कल आठ जनवरी को ये कोर्स स्टार्ट होना है। किसी को आ, मेरा एक क्वेरी है, is there anyone who is having Mars in the Gemini sign? किसी का मिथुन राशि में मंगल है? चलिए नहीं होगा, कोई बात नहीं। आप कोई, हाँ आइए बबीता जी बोलिए, कैमरा ऑन करिएगा, विनती आपसे हाथ जोड़ के। Babita ji ask the query, what you have a query.
Sir मेरा नहीं है पर मेरे नोन है उनका है सर।
हाँ तो जिंदगी भर जुझारू रहेंगी, योद्धा का जन्म हुआ है, भिड़ती रहेंगी, लड़ती रहेंगी, कार्य क्षेत्र हो, अपने आप से, परिवार से, उन्होंने जुझारू रहना है हर क्षेत्र में, हार नहीं मान सकता, पीछे नहीं हट सकता वो व्यक्ति कभी भी।
अच्छा जी।
सिंपल सी बात,
हाँ सर मेल मेल मेंबर है।
वही हो, चेक कर लो, पूछ लो जाके उससे,
हम्म। अच्छा जी।
हंड्रेड एंड टेन परसेंट कंफर्म। मैंने बहुत सारी कुंडलियों पे आज रिसर्च ये मंगल की फाइनल करी है।
सर मंगल एंड चंद्रमा दोनों है सर।
हाँ ठीक है, मंगल है, चंद्रमा भी मंगल के अनुसार फल देगा, चंद्रमा का कोई अपना गुण धर्म थोड़ी है। किसी की कोई क्वेरी हो तो मेरे से पूछ सकते हैं। Is there anyone who is having query?
और सर कोई भी भाव में बैठा हो सर कोई भी भाव में बैठा हो।
किसी भी भाव में हमें उससे लेना देना ही नहीं है, किसी भी भाव में बैठ
तो मन मैंने क्या। अच्छा जी।
जी, किसी की कोई क्वेरी है तो मेरे से पूछ सकते हैं, otherwise we are going to wind up the class. हाँ जी अमित गुप्ता जी बोलिए।
सर अ, नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर किसी कुंडली देखकर मैं करंट उसकी एज क्या है मैं चेक कर सकता हूँ कि इस वक्त उसकी उम्र क्या है?
नहीं नहीं वो आराम से चेक हो जाता हूँ, तो क्लास में मैं बता दूंगा उसमें क्या दिक्कत है,
हाँ इधर ले लो।
ओके सर।
बहुत इजी है। जहां शनि घूम रहा है बस वहां से देख लो, एज
ठीक ठीक है।
हाँ, ले लो ले लो, इधर से ही निकल जाना तुम बस सीधे उस गेट में से निकलना।
निकल आती है। जहां शनि घूम रहा है वहां देख लो, एज निकल आती है।
शनि देखकर सर। अच्छा।
TRANSIT का शनि देख लो, जहां नेटल का शनि TRANSIT मिल जाती है।
ठीक है सर, किसी क्लास में देखिएगा सर।
यस सर, मालूम सर आप पूछिए, आराम से है सर,
ले बेटा।
वाइफ की कुंडली में
क्लास में आएंगे मैं प्रॉपर चार्ट लगा के निकाल दूंगा, क्या दिक्कत है,
Right sir.
मेरी वाइफ की कुंडली में मेरी वाइफ मेरी वाइफ की कुंडली में मंगल है वो जेमिनी में है।
आपके सामने निकाल दूंगा। यस सर, मालूम सर, जेमिनी में है ना, तो सारी जिंदगी उन्होंने अभी भी हर एक काम को एक योद्धा की तरह करते हैं। She is born as a soldier, confirm it sir.
ठीक, सही बात है। Okay yes yes sir.
Simple सा है, वो एज ए सोल्जर पैदा हुआ है,
ओके.
सिंपल सी बात है।
हार नहीं मानेंगे, काम करते रहेंगे, कई एफर्ट्स कर लेंगे पर हार नहीं मानेंगे, टूटेंगे नहीं। चलिए ठीक है, have a good day, thanks to all of you. और अभी बस थोड़ी देर बाद नमांचा का होगा, तो आप आना चाहें आ सकते हैं। Thanks a lot.